असीम वकार साहब, आपके पास आते हुए अब इस मुद्दे को लेकर बीजेपी या फिर congress, कौन सही बोल रहा है? वकार साहब।
congress सही बोल रही है, अपोजिशन सही बोल रहा है, और भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री जी इस वक्त देश को भटका रहे हैं, देश के सामने झूठ परोस रहे हैं। पंद्रह लाख करोड़ रुपए, पंद्रह लाख करोड़ उन्होंने गुजरात के कुछ सिंधियों के माफ कर दिए। तो अब क्या यह कहा जाए कि सिंधियों को दे देंगे आप माफ? मैं सच सच बात बोलता हूं, देश के पचासी करोड़ लोगों का पैसा देश के दस पांच हजार लोगों के पास है। तो मैं तो समझता हूं कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देने का मोदी जी ने वादा किया था, उनको तो पांच किलो राशन दिया जा रहा है पांच सौ रुपए का। पचासी करोड़ लोगों को आपने गरीब बना दिया। यहां बैठकर हमको भारतीय जनता पार्टी के भाई को मैंने सुना, और वो जो प्रोफेसर साहब हैं नकली, उनको भी सुना मैंने। आपके आपके पोर्टल पे, सोशल मीडिया पे, आपके पोर्टल पे मैं खबर पढ़ रहा था कि 2023 के बजट में भारत की सरकार ने अफगानिस्तान की तालिबान की सरकार को 200 करोड़ रुपए दिए। तालिबान को 200 करोड़ दिए भारत की सरकार ने, मोदी जी ने। क्यों दे दिए साहब आपने? यह हमारे देश की जनता का पैसा था, हिंदुओं का पैसा था, मुसलमानों का पैसा था, दलितों का पैसा था। तालिबान को पैसा देगी भारत सरकार? अब एक आतंकवादी जो आतंकवाद आतंकवाद फैलाते थे, आतंकवादी कहलाते थे, उनको भारत सरकार पैसा दे रही है 200 करोड़ रुपए। आपके चैनल की, आपके पोर्टल की खबर पढ़ रहा हूं चित्रा जी, और आप लोग इस पर सवाल नहीं उठा रहे हैं। क्या पचासी करोड़ आदमी भीख मांगेगा और पांच दस पंद्रह बीस पचास सौ लोग जो हैं वो उसका पैसा रख लेंगे अपने पास? ये पंद्रह लाख करोड़ रुपए क्यों माफ किए? अब इसमें किसका मंगलसूत्र बिका, किसका जेवर बेचकर, किसका हक मारकर, किसका लूट कर, किसका छीन कर पंद्रह लाख करोड़ माफ किए गए? और वो जो तालिबान को 200 करोड़ रुपए दिए हैं, उसमें मोदी जी बताएंगे किस किस का मंगलसूत्र का पैसा शामिल है, किस किस की अंगूठी का पैसा शामिल है, किस किस के गले की चेन का पैसा शामिल है। मोदी जी कह रहे हैं कि 22 साल के लड़के को, अग्निवीर को रिटायर करके घर भेज देंगे। सवाल नहीं पूछ रही congress इनसे। 22 साल के, 24 साल के लड़के को रिटायर करके आप घर भेजेंगे और खुद 74 साल की उम्र में कह रहे हैं हमको प्रधानमंत्री बना दो। खुद क्यों नहीं रिटायर होंगे आप? 22 साल का नौजवान रिटायर किया जाएगा और 74 साल और 73 साल और 75 साल के लोग जो हैं वो रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और प्रधानमंत्री बनेंगे।
उस पर सवाल आप लोग नहीं पूछ रहे। राजस्थान में चुनाव में विधानसभा में कहा था चार सौ रुपए का सिलेंडर देंगे, चार सौ रुपए का, और बाद में मुकर गए, किसी चैनल ने सवाल नहीं उठाया, और एक झूठ के पुलिंदे पर आप लोग सवाल उठा रहे हैं।
हम्म।
कहां लिखा हुआ है मंगलसूत्र बेचकर पैसा दे देंगे?
चित्रा जी, मैं जवाब देना चाहता हूं, इनको कहिए थोड़ा इस इशू पे रहें, इशू इशू पे
मैं पूछ रहा हूं,
आ रही हूँ।
रहें।
प्रधानमंत्री को शोभा देती है ये बात? और वो कह रहे हैं घुसपैठियों को दे देंगे पैसा।
हाँ आ रही हूँ।
नहीं, किस घुसपैठियों को नाम लेकर बताएं।
हाँ।
मैं चैलेंज कर रहा हूं प्रधानमंत्री जी को, उस घुसपैठिया का नाम बताएं जो घुसपैठिया उनके दिमाग में बसा हुआ है, दिल में बसा हुआ है।
ठीक है। ठीक है शर्मा जी से मैं जवाब ले लेती हूँ। ठीक है सर, ओके, मैं जवाब ले लेती हूँ।
नहीं नहीं, मैं बता देता हूं क्यों परेशान हो रहे हैं, मैं क्यों, आप क्यों परेशान हो रहे हैं वकार साहब, अभी बता देता हूं।
और मुझे लगता है कि सर यहाँ पर बैठकर आप लोग ये जो अचानक से डिबेट में आएंगे और फिर बोलेंगे इस मुद्दे पर सवाल नहीं पूछा गया, तो डिबेट देखते अगर तो आप इस तरह की बातें नहीं करते।
जो असदुद्दीन owessi,
लेकिन ठीक है, असीम वकार जी आपने सवाल पूछा कि के शर्मा जी आप उस पर जवाब दे दीजिए।
नहीं नहीं चित्रा जी,
ओके,
मैं बता देता हूं, मैं बता देता हूं कि असदुद्दीन owessi जिन रोहिंग्याओं की वकालत करते हैं, कांग्रेसी जिन रोहिंग्याओं की वकालत करते हैं, उनके लिए घुसपैठिया कहा गया है। समझ में आ गया आपको वकार साहब? जिनके लिए हिस्सा मांगते हो आप, यहां पर अधिकार मांगते हो, वो यहां के मुसलमानों का अधिकार नहीं लेंगे।
और तालिबान को 200 करोड़ रुपए क्यों दे दिए आपने?
सुन लीजिए, अभी आप, मैं आता हूं, मैं बता दिया आपको, आप चुप रहिए, मैं बीच में नहीं बोला था।
तालिबान को 200 करोड़ क्यों दे दिए?
अब देखिए, जो सपा के प्रवक्ता बैठे हैं यहाँ पर, अभी वो बात कर रहे थे सूडान, ईरान।
अपनी अपनी बारी में बोलेंगे प्लीज। ठीक है, ओके, बोलिए जल्दी से।
पहले तो जनाब ये समझ लीजिए, हम भारत में चुनाव लड़ रहे हैं, आप लड़िए चल के सूडान ईरान में, अखिलेश यादव को ले जाइए। उत्तर प्रदेश की जनता अब वहां तो जगह है नहीं सपा की, congress की तो एक सीट थी इस बार तो भी खत्म है, और तीन सीट की सपा आप है, तो आप बचे नहीं यहाँ पर, तो आप जाइए सूडान ईरान में लड़िए, वहां पर ही आपके लिए अब अवसर है, भारत में नहीं बचा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के बाहर एक सीट भी आप चुनाव नहीं लड़ते हैं, और यहीं भी तीन सीट की हैसियत रह गई है। तो इसलिए अच्छा है कि आप जो है वहां की बातें कीजिए कि वहां क्या हो रहा है प्रधानमंत्री जी के बयानों से, तो आपको मुबारक। दूसरी बात, आपने सच्चर कमेटी की की, जनाब ये मुझे बताइए, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट यूपीए सरकार पे आई ना, उसके पहले इस देश में किसकी सरकार थी साठ साल तक?
अरे सर मेरी बात तो जवाब ही नहीं दे रहे हैं आप।
इन्हीं कांग्रेसियों की थी ना। तो मुसलमानों की वो हालत बदतर करने में किसका योगदान है, जिसके साथ आज गलबैया करके खड़े हो आप, चुनाव लड़ रहे हो इन्हीं कांग्रेसियों के साथ, जिनका साथ देते कि दे के सरकार बनवाया था आपने।
ठीक है, ओके, हाँ
तो आप सबसे बड़े जिम्मेदार हैं मुसलमानों के बदतर होने का।
हम्म,
ये congress सबसे बड़ी जिम्मेदार है इस देश में मुसलमानों की बदतर का, उनकी गरीबी का।
ठीक है, चलिए हमारी ये चर्चा लगातार जारी रहेगी, लेकिन उसके पहले अपने दर्शकों को जल्दी से हम दिखा देते हैं असदुद्दीन owessi की ओर से इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा गया है, और उसके बाद केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जो बेगूसराय से, जहां पर मेरी मौजूदगी है, उम्मीदवार हैं, उनसे भी मैंने हिंदू मुसलमान वाली इस सियासत को लेकर सवाल दागे।
नहीं तो जब देश स्वतंत्र हुआ था तो मुसलमानों की स्थिति इतनी बुरी नहीं। अब एक बात मैं लास्ट एक बात कहता हूं मैं।
दोनों नेताओं को सुन लेते हैं, उसके बाद चर्चा में आगे बढ़ेंगे।
प्रधानमंत्री ने जो बात कही है, हमको एक बात समझ में नहीं आ रही है कि आज प्रधानमंत्री ये सब बातें कह रहे हैं कि बच्चे ज़्यादा पैदा कर रहे हैं, घुसपैठिया हैं। पहले हमको प्रधानमंत्री से ये पूछना चाहिए कि देश की वेल्थ के ऊपर फर्स्ट राइट किसका है? एक परसेंट लोगों के पास देश की चालीस फीसद दौलत है, ये मोदी की गारंटी है। और दूसरा ये है कि जो आम हमारे जो हिंदू भाई बहन हैं उनको मुसलमानों का खौफ दिलाना, ये ये कंसिस्टेंट उनका बिहेवियर रहा है। अब बच्चे ज़्यादा पैदा कर रहे हैं, भाई गवर्नमेंट का डेटा है कि जो मुस्लिम वुमेन का फर्टिलिटी रेट है वो बहुत गिरा है, ये बात सच है। पॉपुलेशन जो ग्रोथ है वो भी गिरा है और मुस्लिम पॉपुलेशन स्टेबलाइज होगा हिंदू पॉपुलेशन के साथ एक चालीस साल के बाद, ये भी गवर्नमेंट का डेटा कहता है और एक्सपर्ट्स की स्टडीज़ बोलती हैं। और कभी भी इस देश में मुस्लिम पॉपुलेशन मेजॉरिटी हिंदू पॉपुलेशन आगे जाने वाला नहीं है। तो अफसोस की बात यह है कि एक बड़े ओहदे पर फायज होने के बावजूद भी नरेंद्र मोदी को इस तरह की इनडिग्निफाइड बातें करनी पड़ रही हैं। वो ही बात कर रहे हैं कि वो जो 2002 में जब रिलीफ कैंप के बारे में उन्होंने कहा था।